नेक्स्ट IDIOM है to be all at sea या At sea. इस IDIOM को हम ऐसे याद रखेंगे कि आजकल तो टेक्नोलॉजी है, जिस वजह से हमें समुद्र में भी रास्ते और दिशा का पता होता है कि हमें किस दिशा में जाना है, किस दिशा में नहीं जाना। पर पुराने समय में जब मछुआरे या कोई जहाज़ समुद्र के बीच में होता, तब ज़्यादा कोई टेक्नोलॉजी नहीं होती थी। तब उन लोगों को पता नहीं होता था कि अब किस दिशा में जाना है और वो कई बार रास्ता भटक जाते थे, कंफ्यूज हो जाते थे, परेशान हो जाते थे या उलझन में पड़ जाते थे कि अब हमें किधर जाना है। तो to be all at sea या At sea का मतलब होता है असमंजस की स्थिति में होना, भ्रमित होना या उलझन में होना। If you are at sea it mean you are puzzled और कंफ्यूज्ड और not understand something at all. अगर आप समुद्र के बीच में हैं, इसका मतलब है आप कंफ्यूज हैं या असमंजस की स्थिति में हो, मतलब आपको कुछ भी समझ नहीं आ रहा कि अब आगे क्या करना है। सेंटेंस है is your mother at sea yet, यानी क्या आपकी माताजी अभी तक कंफ्यूज्ड है, असमंजस की स्थिति में है, परेशान है या उलझन में है। तो टू बी At sea का मीनिंग हो जाएगा पजल्ड होना, स्टेट ऑफ कंफ्यूजन या लॉस्ट एंड कंफ्यूज्ड, यानी उलझन में होना, भ्रम या असमंजस की स्थिति में होना या रास्ता भटक जाना। To be, to be all at sea और At sea दोनों का मीनिंग सेम ही होता है।